खबर उत्तर प्रदेश के अम्रोहा से जहां गाव नवाबपुरापूर्व ब्लॉक प्रमुक पती अशोक नागर के भतीजे संदीप की शादी के दोरान रिसेप्शन समारोह में पत्रकारो सांसद वनेताउने की शिर्कत एक ऐसा परिवार जहां सयुक्त रूप से लेकर एक प्यार इतना संसकार आज भी कायम है अशोक नागर, तेजपाल नागर, सुनील नागर और विनोध नागर से लेकर पूरा परिवार जी हां हम आपको बता दे अम्रोहा उत्तर प्रदेश से लेकर दिल्ली में गूंजी शेहनायों की गूंज जिसमें अशोक नागर के भाई यह बहरिश्ता कहलाता है, दो आत्माएं एक जान बन जाती है, जिसमें इस दिन का सभी को इंतजार रहता है, कुछ भी कहो लेकिन वह दिन आ गया जिसे संदीप और पूजा को इंतजार था, रस्मो रिवाज से रची शादी में अम्रोहा उत्तर प्रदेश से लेकर दिल् दूसरे से वार्तालाप की जिसमें तेजपाल नागर के पिता पूर्व, CBA इंस्पेक्टर लायक सिंग नागर ने भी अपने बेटे की पुत्र वधू पूजा को आशीरवाद देकर लंबी उम्र की कामना की, जिसमें संदीप और पूजा ने भी आशीरवाद पाकर सभी क चरंस पर्ष किये जिसमें हर किसी को कही ना कहीं किसी के साथ सेलफी लेने की होड लगी रहती है तो एक दूसरे ने संदीप पूजा के साथ सेलफी भी ली बात यही तक सीमित नहीं शादी की रिसेप्शन में महिलाओ पुरुश से लेकर बच्चों ने भी खाने का जमकर आनन लिया कोई डीजे पर नाचे तो किसी ने अपने हाथों से ही शहनाई बजाने शुरू कर दी फिर क्या था अपना पन भी था जुनून भी था जब हाथों से बजाई शहनाई तो शहनाई की गूंज गूंजी दिल्ली में उसी परिवार के संदीप के साथ साथ फेरो के बंधन में पूजा का बंधन 11 दिसंबर से लेकर 15 दिसंबर की रात की यह तस्वीर है आप खुद देख रहे हैं पूजा का बंधन है यह परिवार क्या कहलाता है अम्रोहा उत्तर प्रदेश से दीपक कुमार की रिपोर्ट देखते रही है आपका अपना चैनल आंचले खबरें अपनों की खबर आप तक अपनों की और नहीं प्रदेश से श्तर आंचले हैं आ है आपका बंधन है आत्तर आंचले वेग हैं